नमस्कार, astro Tak में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं Praveen Mishra. गणेश जी की कृपा पाने के लिए गणेश उत्सव के दौरान आप भगवान गणेश को किन चीज़ों का भोग लगाएं, क्या अर्पित करें ताकि भगवान गणेश आप पर विशेष कृपा करें, आपकी मनोकामनाओं को पूर्ण करें। देखिए, भगवान गणेश का विशेष आशीर्वाद अगर आप पाना चाहते हैं तो 7 सितंबर से लेकर 17 सितंबर तक विशेष अवसर है। इस अवसर का लाभ उठा लीजिए, गणेश जी की विधि विधान से पूजा कर लीजिए तो भगवान गणेश की कृपा आपको मिल जाएगी। भगवान गणेश को जो चीज़ें प्रिय हैं उनका भोग यदि आप गणेश जी को लगाएंगे गणेश उत्सव के दौरान तो गणेश जी अवश्य आपकी मनोकामनाओं को पूर्ण करेंगे। तो आप अगर अपने घर में गणेश जी को स्थापित कर रहे हैं तो वहाँ भोग लगाइए, या आपके घर के आसपास जहाँ मंदिर है वहाँ जाकर गणेश जी को भोग लगा सकते हैं, या कहीं नया पंडाल बना हुआ है जिसमें गणेश जी की मूर्ति रखी गई है वहाँ जाकर के भी भोग लगवा सकते हैं। तो ये आपके ऊपर है भोग कहाँ लगवाना है, लेकिन ज़रूर लगवाना है ताकि भगवान गणेश का आशीर्वाद अवश्य आपको प्राप्त हो। तो सबसे पहली चीज़ जो भगवान गणेश को बहुत प्रिय है वो है मोदक। आप सब जानते हैं मोदक। तो मोदक भगवान गणेश को बहुत प्रिय हैं, तो कोशिश करें कि अपने घर में आप मोदक बनाएं। रेसिपी मिल जाएगी आपको, बहुत सारी रेसिपी हैं, तो जो आपको समझ आए वो रेसिपी उठाइए उस और भगवान गणेश के लिए पवित्र और अच्छे-अच्छे मोदक बनाइए और ले जा कर के किसी मंदिर में या पंडाल में जहाँ गणेश जी स्थापित हैं वहाँ, या आप गणेश उत्सव मना रहे हैं तो अपने घर में गणेश जी को मोदक का भोग लगाइए। ऐसा माना जाता है कि जो लोग मोदक का भोग भगवान गणेश को अर्पित करते हैं, भगवान गणेश उनकी हर मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं। इसलिए थोड़ा सा मेहनत कर लीजिए, अपने घर में मोदक तैयार करने का प्रयास करिए। घर वाले लोग सब लोग मिलकर बनाइए, बहुत अच्छा मोदक बनेगा। और फिर पूरे परिवार के साथ गणेश जी के मंदिर जाइए, वहाँ मोदक का भोग भगवान गणेश को लगाएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को प्रसाद बांटें, गरीबों को प्रसाद बांटें, सभी को प्रसाद बांटें। तो आप देखेंगे भगवान गणेश आप पर विशेष कृपा अवश्य करेंगे। दूसरी चीज़ जो भगवान गणेश को बहुत प्रिय है वो है खीर। ऐसा कई धर्म ग्रंथों में वर्णन मिलता है कि भगवान गणेश को खीर बहुत प्रिय है। ऐसा वर्णन मिलता है कि माता पार्वती जी भगवान गणेश के लिए खीर बनाती थी और भगवान गणेश को खीर इतनी पसंद थी कि वो जैसे बड़ा सा वो होता है ना, बड़ा सा कटोरा, उस कटोरे में भर करके माता पार्वती जी खीर रख देती थी और भगवान गणेश पूरे कटोरे को उठा करके पूरा खीर एक ही बार में पी जाते थे, इतना उन्हें प्रिय था।
तो भगवान गणेश के जन्मोत्सव के दौरान ये जो गणेश उत्सव मनाया जाएगा, इसमें आप भगवान गणेश को खीर का भोग अवश्य लगाएं। आप अपने घर में खीर का प्रसाद तैयार कर सकते हैं। तो घर में खीर का प्रसाद तैयार करके यदि आप भगवान गणेश को भोग लगाएंगे तो गणेश जी बहुत प्रसन्न होंगे। देखिए, बाजार से ला करके और भोग लगाना सबसे आसान है। अगर आपके पास पैसे हैं तो आप बाजार से खरीद के ले आएंगे, भोग लगा देंगे, बड़ा इजी है। लेकिन उसमें वो पवित्रता का भाव आप महसूस नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जो बनाने वाला है उसने कैसे बनाया, क्या बनाया, किन बातों का ध्यान रखा, नहीं रखा, इसका हमें कैसे पता चलेगा। तो वो एक जो है आखिरी तरीका है, जब संभव ना हो कि आप अपने घर में तैयार कर सकें, पवित्र वातावरण में तैयार कर सकें, तब जो है बाजार का सहारा लेना चाहिए। लेकिन अगर हमारे पास समय है, घर परिवार में साधन उपलब्ध है, तो हमें घर परिवार में जो है मिल कर के सभी को भगवान के लिए प्रसाद तैयार करना चाहिए। तो खीर बनाना कोई मुश्किल काम नहीं है। आप अपने घर में खीर का भोग तैयार करें, थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बनाएं और मंदिर में ले जा कर के भगवान गणेश को भोग लगाएं। कहीं आसपास पंडाल लगा है वहाँ जा कर के भी भोग लगा सकते हैं, या आपने अपने घर में गणेश जी रखे हैं तो वहाँ भोग लगाइए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को प्रसाद बांटिए। दोना ले लीजिए और एक एक दोना प्रसाद ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बांटिए। तब जो है आप देखेंगे आपको खुद बहुत अच्छा महसूस होगा। गणेश उत्सव के दौरान जो लोग प्रसाद बांटते हैं, भगवान गणेश उन पर विशेष कृपा करते हैं। तो इसलिए आप भी खीर का प्रसाद ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बांटने का प्रयास करें। जब आपको समय मिले, सुबह शाम जब समय मिले तब समय निकाल करके पूरे परिवार के साथ भगवान गणेश का पूजन करें, खीर का प्रसाद भगवान गणेश को चढ़ाएं और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को प्रसाद बांटें। तो भगवान गणेश की विशेष कृपा अवश्य आपको प्राप्त होगी। और क्या है भगवान गणेश को बहुत प्रिय, जिसका भोग आप गणेश जी को लगा सकते हैं। मखाने का प्रसाद भगवान गणेश को बहुत प्रिय है, तो मखाने का भोग भी आप गणेश जी को लगा सकते हैं। मखाने का आप जो है कुछ बना लीजिए, जैसे मखाने का प्रयोग करके, मखाना और गुड़ का प्रयोग करके लड्डू बना लें और भगवान गणेश को जो है भोग लगाएं। कुछ लोग जो है मखाने की खीर बना लेते हैं, मखाने की खीर भी आप बना सकते हैं। मखाने में गुड़ मिलाया और उसको लड्डू बना लिया। तो जिस रूप में आप चाहें तो मखाने का प्रयोग करके प्रसाद बनाइए और आप भगवान गणेश को अर्पित करिए। आपके घर के आसपास जहाँ मंदिर हो वहाँ भोग लगा करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को प्रसाद बांटें। भगवान गणेश बहुत प्रसन्न होंगे, आपके जीवन में जो कष्ट हैं, परेशानियाँ हैं, उनको दूर करेंगे।
और भगवान गणेश को क्या प्रिय है? ऐसा कई जगह वर्णन मिलता है कि नारियल और केले का भोग भी भगवान गणेश को बहुत प्रिय है। तो नारियल और केले का प्रसाद भगवान गणेश को लगाएँ और भगवान गणेश को भोग लगा करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को आप बांटिए, तो इससे भगवान गणेश की विशेष कृपा आपको प्राप्त होगी। एक और भोग भगवान गणेश को बहुत प्रिय है, वो है बेसन की बर्फ़ी। तो बेसन के लड्डू और मोदक तो प्रिय है ही हैं, आप सब जानते हैं। बेसन की बर्फ़ी का भोग भी आप भगवान गणेश को लगा सकते हैं, बहुत शुभ माना जाता है। और जो लोग भगवान गणेश को बेसन की बर्फ़ी अपने घर में खुद तैयार करके लेकर जाते हैं और भोग लगाते हैं, तो ऐसा माना जाता है कि भगवान गणेश उन पर बहुत प्रसन्न होते हैं, क्योंकि भगवान गणेश को पीले रंग की बेसन की बर्फ़ी बहुत पसंद है। और भगवान गणेश उन लोगों पर विशेष कृपा करते हैं, उनके संकट, उनके जीवन में आने वाले संकटों को दूर करते हैं। तो बेसन की बर्फ़ी जिन लोगों को ये भी बनाना बहुत मुश्किल नहीं है, तो बेसन की बर्फ़ी भी आप अपने घर में तैयार कर सकते हैं और भगवान गणेश को भोग लगा सकते हैं। तो सबसे पहले तो भगवान गणेश की हम सबको पूजा करनी है और पूजा करने के बाद जो भोग प्रसाद हमने आपको बताए उनमें से जो भोग प्रसाद आपके लिए सबसे आसान हो वो प्रसाद आप तैयार करके भगवान गणेश को अर्पित करिए। और कोशिश करिए कि जब आप प्रसाद भगवान गणेश को भोग लगाने के लिए जा रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा जो है लोगों को प्रसाद बटे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को प्रसाद आप दे सकें, इसलिए थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बनाइएगा। बहुत सारे लोग थोड़ा सा बना के ले जाते हैं, दो चार लोगों को दिया और बस ख़त्म, तो नहीं, ज़्यादा जितना आपका बजट अलाउ करे, अपने बजट को सभी को ध्यान में रखना चाहिए। तो थोड़ा सा अपने बजट को ध्यान में रख करके थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बनाएं प्रसाद और अपने घर परिवार वालों के साथ मिलकर बांटें, उसमें अलग आनंद है, उस सबको भगवान गणेश की कृपा मिलेगी। तो जब भगवान गणेश की हम पूजा कर रहे हैं तो पूरे परिवार को शामिल होना है, जब हम प्रसाद बांट रहे हैं तो पूरे परिवार को शामिल होना है। तो पूरे परिवार के साथ मिल करके गणेश उत्सव मनाना है, गणेश जी के मंदिर जाना है, गणेश जी का कहीं अगर पंडाल लगा है वहाँ जाना है, आरती में शामिल होना है और इसके बाद जितना संभव हो सकता है आपसे उतना प्रसाद तैयार करके बांटना है। दस दिन तक गणेश उत्सव चलेगा तो आप चाहें तो अलग-अलग दिन अलग-अलग प्रसाद तैयार कर सकते हैं और भगवान गणेश को अर्पित कर सकते हैं। जैसे एक दिन मोदक बना लिया, एक दिन बेसन की बर्फ़ी बना ली, एक दिन खीर बना लिया और भगवान गणेश को भोग लगा करके गरीबों को प्रसाद बांटा। तो आप अपनी बजट को ध्यान में रखते हुए और गणेश उत्सव के दौरान भगवान गणेश को अलग-अलग प्रकार के जो पदार्थ हैं उनका भोग लगाइए और भगवान गणेश से प्रार्थना करिए। जो भी आपकी इच्छा है, मनोकामना है, वो भगवान गणेश के चरणों में निवेदन करिए। भगवान गणेश विघ्न हर्ता माने जाते हैं, संकट हर्ता माने जाते हैं, प्रथम पूज्य हैं, वो अवश्य हम सब के कष्टों को दूर करेंगे। तो अब वक्त हो चला है आपसे विदा लेने का। astro tak पर फिर आपसे मुलाकात होगी और सबको भगवान गणेश का आशीर्वाद मिले, भगवान गणेश सब पर कृपा करें, ऐसी हम प्रार्थना करते हैं। बोलिए जय गणेश देवा।
astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।